अब हम एंटर कर रहे हैं टोयोटा के सेक्शन में और टोयोटा के वीकल्स वर्ल्ड में नंबर वान हैं टोयोटा की जो एंजिनरिंग है उसको बीट करना किसे के बस की बात नहीं है टोयोटा की वीकल्स की ये खास्सेत होती है कि ये इतने स्टर्डी वीकल्स है इनको कभी र टोयोटा खौचुनर लिक्त आए लैटीस्ट मॉडलें लिक्त वर्चुनर यह Toyota Fortuner का front portion है काफी different बना दिया बड़ा sturdy sort of look बना दिया बहुत ही sturdy look बना दिया बहुत ही sturdy look बनाई है better finish दिया है more sturdy look बहतरीन इसकी look दी है थोड़ी सी I think height बढ़ा ही है Toyota Fortuner की I think vehicle launch हुँ है Toyota Legender Legender करके है यह I think Fortuner जैसी ही है की vehicle है Toyota Legender Toyota Legender है Fortuner जैसा ही है almost same vehicle लग रहा है बड़ इसमें थोड़े specifications different लग रहे है Legender के यह Toyota का एक और vehicle हुआ है जो launch हुआ है इसका नाम अभी हम बढ़ते है क्या नाम है इसका यह पूरी vehicle इस वीकल का नाम है Urban Cruiser High Rider यह पूरा वीकल है Urban Cruiser High Rider बाइ टोयोटा इसका मैं खूज़र बापको दिखाता है High Rider Urban Cruiser High Rider This is by Toyota जैसे कि मैंने आपको बताया है Toyota के वीकल नमबर वन है वर्ल्ड में इसमें कोई डाउट नहीं है इसका नाम है Mirai इस बल्कुल डिफरेंट सॉर्ट अफ कार लग रही है बहुत ही लग्शरी सेक्शन में आगई है लग्शरी क्लास वीकल है इसका फ्रंट देखने की हमको आगे जाना पड़ेगा इस वीकल का फ्रंट है यह वीकल है नेक्स्ट है Toyota Corolla Cross Toyota की हमेशा कार्स नमबर वन होती है और वेज तो प्यों जीरो मेंटेनस कार्स होती है और वेज यह Toyota Corolla Cross है यह Corolla Cross का फ्रंट पोशन है यह कार है Toyota Prius और यह सडान सेक्शन में है सडान क्लास में और इसका साइड पोशन है आपको दिखाता हूँ इस साइड पोशन आप दिस कार लग्शरी काटेगरी में लग्शरी सेज्मेंट में यह कार बनाई है इनोंने बड़ी अच्छी स्लीक लुक लिक दी है इनोंने पीछे से उपर उठती हुई टाइप की इसकी लुक है यह इसका प्रॉपर फ्रंट है और यह इस कार का पूरा का पूरा साइड पोशन है यह इस कार का बैक पोशन है बड़ी स्टाइलिश कार मनाई है इसके जो इसके जो बैक पोशन है बहुत स्टाइलिश की कोरोला एडिटिप्स कार है और इस बार इनोंने यह हाइब्रिड वर्जिन में लांच किया है हाइब्रिड वर्जिन मीन्स इसमें इलेक्रिक भी यह इसमें लिखा है फ्लेक्स फ्यूल तो यह इसका बैक पोशन है कार का इस दिए बैक पोशन इस इस इड़ कोरोला एल्टिस यह इसका बैक पोशन है प्रपर यह टोड़ा की बीज़ेड पोर एक्स विकल है बीज़ेड पोर एक्स कार के बिल्खुल क्लोज अपस है पीज़ेड पोर एक्स विए फिल्चेयर है यह बीज़े और अब यह बीज़ेड यहए फ्लेक्स थ्यूट अलगी अब यह विकल है तोयोटा काम्री जोकी बड़ी एने हें ङंद कर्म ओपौपलर मोडला आजका ही निहीं वात पुराना है? ढटो योटा कैंवरी का लेटेस्ट वर्शिन इम यह तोयोटा की वैल फायर है, वैल फायर आभ यह तयद्ट जकाल ही ह महालें इसको साइड से देखते हैं अल्मोस्ट लाइक सोफा आप देखिए इंटीरियर्स को बिलकुल इतना लेगरूम दिया हुआ इसमें बहुत ज़दा लेगरूम है यह तो सूपर लग्जुरी सेगमेंट में आ गया यह वाला विकल इसके इंटीरियर्स है स्लाइडर इसका डॉर है इसका बैक पोरिशन दिखाता हूँ यह है इसका बैक पोर्शन यह है इसका बैक पोर्शन this is the back portion Toyota Wellfire बहुत ही classic lights है और even back वाली यो lights है है उसमें भी बहुत ही बढ़िया इन्होंने seats दी हैं, बहुत ही जबर्दस seats मतलब इतना leg room और इतना बैकने का space इन्होंने दिया है जिसका कोई हिसा भी नहीं है ये side view है Wellfire, I think मुझे तो Toyota की Wellfire सबसे बढ़िया कार लगी सबसे बढ़िया vehicle इस से बटर vehicle मुझेल है बहुत ही comfortable vehicle इतना इन्होंने space दिया है बहुत space दिया है इसके अंदर बहुत जबर्दस hybrid ये vehicle है, hybrid means more than one fuel पर ये काम करेगी it may be petrol and diesel and gas and ethanol and CNG and electric or maybe a combination of these in fact, अगर आप ध्यान से देखें तो इसका नाम भी लिखा है इन्होंने wellfire executive lounge ये vehicle है कैसा vehicle है जो आपको पूरा lounge प्रोवाइड कर रहा है पूरा lounge और ये लिखा है यहाँ पर इधर लिखा है hybrid synergy drive E4 ये इसका इधर से interior का एक view नजर आ रहा है बहुत ही जबरदस्ट space ये लिखा है